हाँ, मैं सुन रही हूँ बेटा।
वालिदा,
हाँ,
मैं मुझे गोंजा खातून से मोहब्बत हो गई है।
ये खबर मेरे लिए नई नहीं है। मेरे शेर बेटे, तुमने आखिर एतराफ़ कर ही लिया ना?
ना सिर्फ आपके सामने, गोंजा के सामने भी कर लिया मैंने।
ये क्या किया? क्या वाकई कह दिया उसे? उसने क्या कहा?
उसने कुछ नहीं कहा।
कैसे? क्या वो तुमसे मोहब्बत नहीं करती?
फातिमा ओरहान भाई की खबर लेकर आ गई उस वक्त, जवाब नहीं दे सकी।
ओह अच्छा, खैर उम्मीद है कि जवाब जल्दी मिलेगा इंशाअल्लाह।
इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। वालिदा,
हम्म,
मैंने अपने दिल की बात सुनी, लेकिन मेरा दिमाग अब भी,
जानती हूँ मैं तुम्हारा डर, जानती हूँ मैं। इसी चीज़ से मैं भी खौफजदा हूँ। गोंजा एक अच्छी लड़की है, मगर उसके वालिदैन हमारे खिलाफ हैं।
तो इस बात से मैं समझूं कि
नहीं, कुछ मत कहना अभी। ये सब कुछ तुम अच्छी तरह जानते हो। तुम्हें अपने इस दिल को अपने दिमाग पर हावी नहीं होने देना, ना ही दिमाग को इजाज़त देना कि वो दिल को नज़रअंदाज करे।
इस फ़र्क को मैं कैसे समझूं?
तुम्हें उसकी आंखों से पता चलेगा, और जो कुछ तुम देखोगे वही हकीकत है।
शहजादी, क्या आज जो कुछ हुआ आप उसके बारे में सोच रही हैं?
ओरहान, मुझे नहीं समझ पा रहा वो।
वो कबूल नहीं कर पा रहा कि हमारा कोई मुस्तकबिल नहीं, लेकिन मैंने उसे पहली दफ़ा इस कदर घबराते हुए देखा है। उसकी घबराहट से खौफज़दा हो रही हूँ। मेहमद साहब और वो, ऐसा लग रहा था जैसे एक दूसरे को मार डालेंगे।
मुझे डर है कि कहीं आखिर में ऐसा ना हो कि काई और गर्मिया के दरमियान एक बड़ी जंग शुरू हो जाए।
लग रहा है जैसे किसी अंधेरे रास्ते पर खो गई हूँ मैं।
सिर्फ एक ही शख्स है जो आपको इस मुश्किल से निकाल सकता है, आपकी खाला। क्या हम उन्हें बताएं?
हरगिज़ नहीं, हरगिज़ नहीं आंद्रे, तुम किसी को कुछ नहीं बताओगी, समझ गई? मेरी खाला का आना किसी तबाही से कम नहीं होगा। यहां से चले जाना ही बेहतरीन हल है।
लगता नहीं कि ओरहान साहब हमारा पीछा छोड़ेंगे। जब आप शादी करेंगी वो तभी उम्मीद खोएंगे। और आप मेहमद साहब को क्या जवाब देंगी?
आलजा, ये पोशाक तो बहुत प्यारी है, इसे सामने रखना।
तुम्हारे जितनी नहीं, कोई भी चीज तुम्हारी तरह खूबसूरत नहीं हो सकती।
और हाँ, तुम यहां से चले जाओ, मैं तुम्हें यहां नहीं देखना चाहती हूँ।
मैंने तुम्हें कहा था ना, कहा था ना कि हर मसले का हल निकाल लूंगा मैं। होलोफिरा, वालिदा और बाबा सब राजी हैं, अब हम शादी कर सकते हैं।
कैसे?
देखो, फिलहाल तो मुझे एक ज़रूरी काम से जाना है, मगर जाने से पहले कुछ बताना चाहता हूं तुम्हें मैं। शादी होगी, हमारी शादी ज़रूर होगी होलोफिरा, मगर एक शर्त है। वालिदा मुसलमान करना चाहती हैं तुम्हें।
औरहान, तुम मुझसे ऐसी तवक्को कैसे कर सकते हो? तुम कह रहे हो कि मैं अपना दीन बदल दूं तुम्हारे लिए?
होलोफिरा, चारा नहीं है और कोई।
देखो औरहान, ऐसी कोई शर्त नहीं रखनी चाहिए तुम्हें।
देखो ये हमारे लिए है, कबूल करना होगा तुम्हें। ये कहाँ हो गोंजा, कहाँ हो
अलाउद्दीन,
गोंजा? खुदा का शुक्र है, मुझे डर था कि मैं आपको दोबारा नहीं देख पाऊंगा।
डरते भी हैं। आप यहां क्या कर रहे हैं?
एक मुहिम पर जा रहा हूं, लेकिन जाने से पहले मुझे तुम्हारा जवाब जानना है।
अभी यहां?
हम्म गोंजा,
अलाउद्दीन, चलो आओ चलते हैं।
जवाब के लिए आपको इंतजार तो करना पड़ेगा।
इसका मतलब कि आप सोचेंगी? तो ठीक है, आप सोचें। चालाक खातून, अपना ख्याल रखना।
आप भी। अल्लाह आपको अपनी हिफाजत में रखे।
आज एक बड़ा दिन है। उस्मान और तमाम हजरात को दिखानी होगी गर्मियान की ताकत। उस काफिर वसलिस के पीछे कौन है, हमारे दरमियान कौन से जासूस भेजे गए, ये सारी बातें खुलकर सामने आएंगी। और इसके बाद तुम इनमें से हर एक की गर्दन तोड़ोगे। मेहमत, ये तुम्हारी जीत है। दीवान और हजरात के सामने मुज़ाकरात का बड़ा नुक्ता होगा।
उस दिन सब जान लेंगे कि उस्मान को सिर्फ बातें करना आती हैं। जहां तक याकूब साहब का ताल्लुक है, मतलब सुल्तान।
आपका शुक्रिया बाबा। उसे जो भी लेने आएगा उसे हमारे गज़ब का सामना करना होगा। तमाम आलात मुकम्मल तौर पर तैयार हैं।
अयान आगा कहाँ है?
तबादला कहाँ होगा उसने सलेबियों को बता दिया। वो हमारे साथ ही जाएगा और हमारा इंतजार करेगा।
ठीक है, फिर तुम्हारा रास्ता आसान हो। खुदा तुम्हारी फतह में बरकत दे मेरे बेटे।
तुम्हारा रास्ता आसान और हथियार मजबूत रहे बेटा।
शुक्रिया वालिदा, मुझे दुआओं में याद रखिएगा। हम फतह याब होंगे और वो खसारे में रहेंगे। यही नसीब है उनका।
सही वक्त पर आए। बात कुछ अहम है। हम
याकूब ने एक मंसूबा तैयार किया है। वासिलिस को सलीबियों के हाथों बेचकर उसे मारने से बाज रहेगा।
बस इसलिए मुझे रोके रखा हो। याकूब धोखा दे रहा है तुम्हें। वो वेस्टलेस का सर सोने के एवज़ नहीं छोड़ेगा कभी भी।
हाँ बिल्कुल ऐसा ही है। कारा जलसुन, वासिलिस के पीछे आखिर कौन सी ताकत है ये जानकर वो उसकी जान लेने का इरादा रखता है। कारा जलसुन,
यानी वो तबादला नहीं बल्कि जंग चाहता है।
हाँ वो जंग चाहता है। वो अपने सामने सलीबियों के एक छोटे से गिरोह की तवक्को कर रहा होगा और वहां कमानदार कारा जलसुन और उसके साथ उसके साथी और मेरे भी सिपाही एक बड़े लश्कर से जा मिलेंगे और इस दफा ये उनकी आखिरी जंग होगी।
ठीक है, समझ गया, लेकिन ध्यान रखना कि शक ना हो तुम पर।
हम्म <laughs> ऐसा कुछ नहीं होगा।
हाँ,
<laughs>
यकीनन शैतान भी तुमसे पनाह मांगता होगा। अगर तुम्हारा मकसद पूरा हुआ तो बहुत फायदा पहुंचेगा तुम्हें।
तुम कामयाब होगे मंगोल। यकीन करो कि आज तक अपने हदफ को इस कदर मैंने करीब से नहीं देखा जितना अब देख रहा हूं। काम शुरू करो।
सर उठाओ जरा, अपने सर ऊपर उठाओ।
क्या आवाज नहीं आ रही उस्मान साहब की? सर उठाओ अपने।
तुम लोगों ने हमारे सरदारान पर हमला करके मुझे हकीर साबित करने की कोशिश की।
उस्मान साहब, हम आपको
हम आपको जानते हैं कि आप क़यादत हासिल करना चाहते हैं। सरदारान को मारने के बाद आप वाहिद मजबूत क़यादत बन जाते।
खून बहा के उन लोगों को मारने से रियासत कायम नहीं होती, ख्वाब बन के रह जाती है। आखिर तुम लोगों ने सोचा कैसे है करने का, इस हद तक पहुंच गए। हाँ, आह,
हमारे पीछे कोई नहीं उस्मान साहब, हमने हमेशा इनकी साख तोड़ी है। संजाक्सिस सिर्फ संजाक्सिस का ही ख्याल रखते थे, लेकिन आपके बाइस हमने काफी कुछ सीखा।
अभी और सीखोगे। हाँ, तुम जरूर सीखोगे। तुम दोनों को एक आखिरी मौका दे रहा हूं। हम उन पे हमला करेंगे और आगे तुम लोग जाओगे।
जो हुक्म उस्मान सरदार। हम मर्दों की तरह जी तो ना सके, लेकिन मर्दों की तरह मरना चाहते हैं।
ये तो अल्लाह ही जानता है।
हाँ, हमें कारवां मिल गया है हुजूर, वो अल्तन बाश में है, लेकिन उससे भी बुरी खबर है। मंगोल काफिर वहां डेरे डाले बैठे हैं, वो तादाद में ज्यादा हैं। जाहिर है वो वहां तबादला करने जा रहे हैं।
जनाब, कुछ अर्ज करना चाहता हूं मैं। इनको मारने का इससे बेहतर मौका नहीं है।
हम रुकेंगे नहीं बाइंदर, हमला करेंगे। उनके हथियार ही उनकी मौत का बायस होंगे। सिपाहियों, आ जाओ, इन्हें भी ले चलो साथ। आ जाओ।
हथियार लाओ। ये तलवार खालिस लोहे से बनाई गई है और इसका वाहिद मकसद तुर्कों पर कयामत बर्पा करना है।
जल्दी सोना लाओ। अब खाना लाओ। खाना बांटते हैं अपना। हमारी दोस्ती हमेशा कायम रहे। हम मिलकर हम मिलकर तुर्कों को बाहर निकाल कर रहेंगे।
मुझे बहुत याद आ रही हैं आप। आह, मेरा दिल, उफ।
तुम इतना किसे याद कर रहे हो गाजी?
और कौन हो सकता है? गोंजा खातून।
गाजी, बहुत हो गया बस। गोंजा ये, गोंजा वो, यहाँ गोंजा वहाँ गोंजा।
एक माँ अपनी बहू के लिए ऐसा कहती है भला?
बहुत मुंह चल रहा है इसका। मुंह बंद नहीं किया ना तो जूते की नोक चलेगी तुम पर।
हाँ। अभी सबको जाकर बता दीजिए, गोंजा खातून मेरी है और किसी की नहीं।
निकलो यहाँ से, बड़ा आया गोंजा। अस्तगफिरुल्लाह।
गाजी को जब मालूम होगा तो वो तो बहुत रोएगा, क्योंकि अलाउद्दीन भाई ने गोंजा खातून से अपनी मोहब्बत का इजहार कर दिया होगा।
क्या तुम्हें यकीन है इस बात पर?
हाँ हाँ, देखिए ये बात हमारे दरमियान रहे, किसी को पता ना चले, वरना अलाउद्दीन भाई मुझे नहीं छोड़ेंगे।
नहीं, मैं किसी से कुछ नहीं कहूंगी। काश ये सब कुछ मैंने सुना ना होता। अब मैं क्या करूंगी?
किसी को तो बताना पड़ेगा ना, लेकिन अब करूं क्या? आखिर कैसे बताऊं? हाय अल्लाह, और कोई रास्ता भी नहीं है। हाँ, एक काम करती हूँ, मैं बात करती हूँ गोंजा खातून से।
सरदारान, संजाक्सिस के बिना सौदा करना जायज है क्या? हमारा हिस्सा कहाँ है? कहाँ है?